इंदौर में कविता के स्तर को ऊंचा उठाने, उसके उन्नयन के लिए कवियों की संस्था कवि सम्मेलन समिति का राष्ट्रीय अधिवेशन आगामी 25 और 26 जून को इंदौर में आयोजित किया जाएगा। दो दिवसीय इस कार्यक्रम में देश भर के 100 से अधिक दिग्गज कवि कवित्रियां उपस्थित रहेंगी और विभिन्न विषयों पर विमर्श करेंगे। कार्यक्रम में वरिष्ठ कवियों को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया जाएगा। देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। कोरोना के कारण पिछले दो वर्ष से कवि सम्मेलन समिति का राष्ट्रीय अधिवेशन नहीं हो पाया था, लेकिन इस बार यह आयोजन इंदौर में होगा। यह पांचवा राष्ट्रीय अधिवेशन है। इससे पहले हरिद्वार, वृंदावन व अन्य स्थानों पर यह आयोजन हो चुका है। राष्ट्रीय अधिवेशन में कई विषयों पर विमर्श होगा। हिंदी कवि सम्मेलनों की पांच पीढ़ियां इस अधिवेशन में चर्चा करके कवि सम्मेलनों के उन्नयन तथा विकास का मार्ग प्रशस्त करेंगी।
हाँ हाँ, ये कवि सम्मेलन समिति द्वारा कवि सम्मेलन में भाग लेने वाले जो हमारे देश में लगभग 500 से भी अधिक कवि हैं, ये उनका अधिवेशन है। हमारे सदस्य लगभग 200 हैं समिति के, लेकिन ऐसे भी सैकड़ों कवि हैं जो हमारे आ, समिति में न भी हों। ये उन सब की बात संवेद रूप से प्रकट करने के लिए जो उद्यम किया जा रहा है, ये वह आयोजन है। और हमने 1922 में जो पहला सार्वजनिक कवि सम्मेलन हुआ था, उसको याद रखते हुए उसका शताब्दी समारोह हम इस साल मना रहे हैं। इस तरह ये 100 साल हो रहे हैं और हम उसका शताब्दी समारोह मना रहे हैं। और कितनी खुशी की बात है कि व्यावसायिक रूप से बहुत सफल सफल कवि, अत्यंत लोकप्रिय कवि, बड़े बड़े कवि सब यहाँ पर आने की स्वीकृति दे चुके हैं और यहाँ पर 100 से अधिक कवियों का एक सम्मेलन यहाँ हो रहा है, जिसकी हम सूचना आपको बहुत सहर्ष दे रहे हैं और चाहते हैं कि आप हमारा सहयोग करें और इस जो काव्य विमर्श, कवि सम्मेलन विमर्श का जो उद्यम है, इसको और अधिक हम सफलता से मना सकें और आयोजित कर सकें, ऐसी आपसे आशा।
राष्ट्रीय अधिवेशन में पद्मश्री सुरेंद्र शर्मा, डॉक्टर हरिओम पवार, पद्मश्री सुरेंद्र दुबे, डॉक्टर कुमार विश्वास, शैलेश लोढ़ा, आईपीएस पवन जैन समेत कई दिग्गज इस कवि सम्मेलन में सम्मिलित होंगे। अधिवेशन में वरिष्ठ कवियों को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया जाएगा।
देखिए, ये परिवार का चिंतन है और चूँकि कवि सम्मेलन में तीन भाग होते हैं, एक श्रोता, एक आयोजक, एक कवि। इन तीनों के बीच जब व्यवहार ज़्यादा होता है तो टकराहट होती है, लेकिन इस टकराहट से उठने वाली आवाज़ शोर ना हो, खनक बन सके, ये कवि सम्मेलन समिति का प्रयास है। इस पर हम चर्चा करेंगे। इसमें हमारे साथ पद्मश्री सुरेंद्र शर्मा जी हमारे संरक्षक हैं, वे उपस्थित रहेंगे। डॉक्टर हरिओम पंवार उपस्थित रहेंगे, अरुण जैमिनी जी अध्यक्ष इस कवि सम्मेलन समिति के, वो तो रहेंगे ही रहेंगे। हम सब जो आपको यहाँ मंचासीन दिख रहे हैं हम सब रहेंगे। इसके अतिरिक्त कुमार विश्वास जी और शैलेश लोढ़ा जी भी इस बार पहली बार समिति के किसी अधिवेशन में उपस्थित होंगे।
यह राष्ट्रीय अधिवेशन इंदौर के क्रिसेंट वाटर पार्क में होगा। इसमें नए कवि भी लघु चर्चा के दौरान वरिष्ठ कवियों के समक्ष अपनी रचनाएं प्रस्तुत करेंगे। Bureau report, MP news, Indore.